हेलो दोस्तों, welcome back to my channel Rakhis Rasoi. आज हम बनाएंगे प्लांट प्रोटीन से भरपूर न्यूट्री चंक्स सोया की सब्जी। तो चलिए फटाफट से रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए पहले हमें यहाँ पर सोया चंक्स लेना होगा। इस तरह सोया चंक्स आपको आसानी से मार्केट में मिल जाएंगे, छोटे या बड़े आप अपनी चॉइस के हिसाब से ले सकते हो। अब हमें सोया चंक्स को सॉफ्ट करना होगा। या तो आप इसे गर्म पानी में भिगो कर रखें 15 से 20 मिनट, या पानी को बॉईल करें और उसमें सारे सोया वड़ी डाल दें और थोड़ा सा नमक डाल के उसे 1-2 मिनट बॉईल होने दें। यहाँ पर मैंने इस सोया चंक्स को गर्म पानी में 15 से 20 मिनट भिगो कर रख दिया है। भिगोने के बाद ये देखिए, ये वड़ी इस तरह सॉफ्ट हो जाएगी। अब हम इस वड़ी को इस तरह निचोड़ कर निकाल देंगे, क्योंकि सोया वड़ी में एक हल्का सा स्मेल आता है। तो स्टार्टिंग में जो हमने गर्म पानी में से भिगोया था उसमें से आप सोया वड़ी को इस तरह निचोड़ कर निकाल दें और सारा एक्स्ट्रा पानी फेंक दें। अब इसे और 2 से 3 बार धोना होगा। तो 2 से 3 बार जो भी आप पानी ले रहे हो वो ठंडा पानी ले। जितना आप अच्छे से ठंडा पानी लोगे सोया वड़ी में से स्मेल निकल जाएगा। तो बस 2 से 3 बार अच्छे से रगड़ रगड़ कर धो ले और इस तरह स्क्वीज़ करके सोया वड़ी को थोड़ा ड्राई करें। चलिए अब इसे मैरिनेट करते हैं। मैरिनेट करने के लिए मैंने खट्टा दही ले लिया है आधा कप। दही में पानी नहीं होना चाहिए, हो सके तो थोड़ा गाढ़ा दही ले। दही लेने के बाद इस तरह थोड़ा उसे फेंट ले ताकि वो स्मूथ हो जाए। अब इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर और लाल मिर्ची पाउडर डालें। तो यहाँ पर मैं काश्मीरी मिर्ची पाउडर और तीखा वाला मिर्ची पाउडर दोनों डाल रही हूँ। साथ ही 1 टेबलस्पून धनिया जीरा पाउडर, 1 टेबलस्पून तंदूरी मसाला डालें, साथ ही 1 टेबलस्पून हरी मिर्ची अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। बस इस सारे मसाले को दही में अच्छे से मिक्स कर देंगे। इस स्टेज पर आप चाहे नमक भी डाल सकते हो। अब इसमें सारे सोया चंक्स डाल देंगे। ध्यान रहे सोया वड़ी को अच्छे से निचोड़ के ही इसमें डाल दे। अब इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद इसे रेस्ट करने के लिए 15 से 20 मिनट साइड में रख देंगे। तो जितने भी दही में मसाले थे वो सोया वड़ी एब्जॉर्ब कर जाएगा। अब आधे घंटे बाद एक कढ़ाई को रख दीजिए गैस पर और उसमें 3 से 4 टेबलस्पून तेल डालें, 3 से 4 लौंग और 4 से 5 काली मिर्च डालें और उसमें 2 प्याज को इस तरह लंबी स्लिट करके डाल दें और इसे भूनें जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन कलर ना आ जाए। बस प्याज अच्छे से भून जाएगा, उसके बाद गैस को बंद कर दे और सारे प्याज को निकाल के हल्का सा ठंडा करें। ठंडा करने पर इसे मिक्सी जार में ट्रांसफ़र कर देंगे और ग्राइंड कर देंगे। प्याज को सौटे करने के लिए जो हमने तेल यूज़ किया था वही तेल में हम आगे तड़का बनाएंगे। अगर तेल कम हो तो 1 से 2 टेबलस्पून तेल और डालें। थोड़ा सा जीरा डाल देंगे। जीरा जैसे ही भून जाए इसमें भुने हुए प्याज का पेस्ट डाल देंगे। अब इस प्याज के पेस्ट को तेल में अच्छे से भून लेंगे जब तक कि तेल छूट ना जाए। तो लगभग 2 से 3 मिनट में ही तेल छूट जाएगा। बस गैस का फ्लेम स्लो ही रखें और इस स्टेज में डालेंगे सोया वड़ी, जिसे हमने मसालों के साथ मैरिनेट करके रखा था। और ये जो दही वाला बर्तन है इसे साइड में रख दे। आगे इसमें पानी डाल के यही पानी आप सब्जी में यूज़ कर सकते हो।
अब जैसे ही आपने मैरिनेट वाला soyabean इसमें डाल दिया है, इसे लगातार हमें मिक्स करते रहना होगा क्योंकि इसमें दही है और वो फट सकता है। तो बस लगातार मिक्स करते जाइए जब तक कि मसाले में तेल छूट ना जाए। हार्डली पाँच सात मिनट में तेल छूट जाएगा। अब इस स्टेज पर डाल देंगे थोड़ा सा पानी। ग्रेवी जितनी थिक या पतली चाहिए आप उसके हिसाब से पानी कम ज़्यादा कर सकते हो। तो मैं लगभग एक कप जितना पानी इसमें डाल रही हूँ। साथ ही ऊपर से कस्तूरी मेथी डाल देंगे एक टीस्पून और स्वाद अनुसार नमक डाल के एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद ढक्कन लगा दे और इसे आठ से दस मिनट स्लो फ्लेम पर होने देंगे। तो मसालों को जितना आप भूनोगे और स्लो फ्लेम पर इसे होने दोगे, सोया वड़ी की सब्जी उतनी ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो धीमी आंच पर इसे होने दे। तो ये देखिए आठ दस मिनट बाद तेल छूट चुका है और ये हमारी सब्जी तैयार हो चुकी है। तो आप छोले या पनीर की सब्जी खाने के शौकीन हो तो एक बार सोया वड़ी की सब्जी इस तरह ज़रूर ट्राई करिएगा। छोले या पनीर की सब्जी से ज़्यादा टेस्टी ये सब्जी लगेगी। ढेर सारा कोतमीर से गार्निश करिए और गर्मा गर्म रोटी पराठा या जीरा राइस के साथ इसे सर्व करिए। वीडियो अच्छी लगे फैमिली फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिए। मेरे चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then keep trying my recipes.